हेलो मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, I hope so कि आप लोग सब बढ़िया होंगे और ट्रिग्नोमेट्री का जो कोर्स चल रहा है उससे आप लोगों को हेल्प हो रहा होगा। कहीं कोई प्रॉब्लम हो रहा है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में जाकर जरूर बताएं कि भैया इस जगह पे हम लोगों को इशू हो रहा है फिलहाल। ओके, आज क्या करने वाले हैं हम लोग? आज बेसिकली करने वाले हैं Trigonometric Identities, ठीक है ना। अब तक हमने Trigonometric Ratios देखा, उसके बाद ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल में हम लोगों ने स्टैंडर्ड जो, अ, वैल्यू है, जैसे कि साइन थर्टी का वैल्यू क्या होगा, याद कर लिया है ना आपने? <laughs> याद कर लेना इसको अच्छे से, ओके, वरना प्रॉब्लम हो जाएगा फिर। साइन थर्टी का वैल्यू क्या होगा, साइन सिक्सटी का जो भी स्टैंडर्ड वैल्यू है, जीरो डिग्री और थर्टी डिग्री, फोर्टी फाइव डिग्री, sixty degree और नाइन्टी डिग्री, ये जो स्टैंडर्ड एंगल्स है इनका हमने Trigonometric Ratios का वैल्यू अच्छे से याद कर लिया था पिछले क्लास में। एज वेल एज बहुत सारा क्वेश्चंस भी हमने किया था, कुछ क्वेश्चंस ट्वेंटी थ्री पॉइंट टू का था, कुछ प्रीवियस ईयर का था। आज हम लोग Trigonometric Identities पढ़ने वाले हैं, एग्जैक्टली क्या होता है, और इसके साथ साथ जितना भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस इस टॉपिक से पूछा गया है उन सारे को हम लोग आज सॉल्व भी करेंगे। ओके, तो बहुत इंपॉर्टेंट क्लास आपका होने वाला है आज। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि व्हाट इज Trigonometric Identities, आखिरकार है क्या Trigonometric Identities। तो देखो, Trigonometric Identities जो है ना वो इक्वालिटीज है, यानी कि something is equals to something, ये इसको हम लोग इक्वालिटीज कहते हैं, ठीक है, जिसमें हम लोगों का अलग अलग Trigonometric Ratios है और ये जो इक्वालिटी है वो किसी भी डेटा के लिए वैलिड है, ठीक है। तो क्या है ये, थोड़ा सा इसको समझ लेते हैं। सबसे पहला जो है वो आपका है sine square theta plus cos square theta is equals to one होगा। थीटा का कोई भी वैल्यू आप पुट कर दो, sine square theta plus cos square theta में वैल्यू हमेशा वन ही देगा। आओ ट्राई करते हैं, हम लोग थीटा के जगह पे थर्टी पुट करके देखते हैं क्या आता है, ठीक है। तो साइन स्क्वायर थर्टी और उसके बाद साइन स्क्वायर थर्टी हमने लिख लिया, तो उसके साथ क्या लिखना पड़ेगा हमें, कॉस स्क्वायर थर्टी। अब यहाँ पे साइन स्क्वायर थर्टी क्या हो जाएगा हमारा, वन बाई टू का स्क्वायर हो जाएगा, और कॉस थर्टी क्या हो जाएगा, रूट थ्री बाई टू का स्क्वायर हो जाएगा। ओके, रूट थ्री बाई टू का हो गया स्क्वायर, ये हो गया आपका वन बाई फोर, ये हो गया आपका थ्री बाई फोर। कैलकुलेट करके देखो, नीचे फोर ऊपर फोर, कट करके आया वन, तो इसका मतलब sine square thirty plus cos square thirty का वैल्यू कितना आया, वन आया, ठीक है। तो इस तरीके से भी आप देख सकते हो। अदरवाइज अगर आप चाहो तो नॉर्मली भी इसको सॉल्व करके देख सकते हो। जैसे कि फॉर एन एग्जाम्पल, अगर हमारे पास ये दिया हुआ है एक ट्रायंगल, ठीक है, और इस ट्रायंगल में हमें पता है ये वाला चीज़ है थीटा, तो ये क्या हो जाएगा हमारा परपेंडिकुलर। तो मान ले पहले ए बी सी लिख देता हूँ, ए बी परपेंडिकुलर हो गया, बी सी बेस हो गया और ए सी हाइपोटेन्यूज हो गया। तो साइन थीटा का मतलब क्या हो गया, A B divided by A C हो गया, ठीक है, इसका स्क्वायर कर देना है, प्लस हमारा जो कॉस थीटा है वो क्या होगा, तो कॉस थीटा जो हमारा होगा that will be B C by A C, यानी कि बेस बाई हाइपोटेन्यूज, इसका भी स्क्वायर कर दीजिए। अब अगर आप देखेंगे तो क्या पता चला आपको कि ए बी का स्क्वायर डिवाइडेड बाई ए सी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर डिवाइडेड बाई ए सी का स्क्वायर। आगे फर्दर कैलकुलेशन करेंगे तो ए सी का स्क्वायर आएगा, ऊपर में आपका A B square plus B C square आ गया, ठीक है। अगर आपको ध्यान हो, अगर आपको ध्यान हो तो मैंने आपको पाइथागोरस थ्योरम बताया था कि जो लॉन्गेस्ट साइड होता है राइट एंगल ट्रायंगल का, that is hypotenuse, उसका स्क्वायर जो है वो बराबर होगा बाकी जो दो साइड है उसके स्क्वायर के सम के। तो यहाँ पे ये वाला रिलेशन फिट हो रहा है ट्रिग्नो ये पाइथागोरस थ्योरम के हिसाब से। आप ऊपर में देखिए क्या लिखा है, A B square plus B C square, और A B square plus B C square किसके बराबर है, ए सी स्क्वायर के बराबर है। तो A C square by A C square क्या आया हमारा, वन के बराबर आया, हाँ भैया आ गया वन के बराबर। तो इस तरीके से आप प्रूव करके देख सकते हो इस Trigonometric Identities को, ठीक है। फटाफट से बाकी का आइडेंटिटीज मैं लिख देता हूं, ओके। दूसरा आइडेंटिटी क्या है यहाँ पे, दूसरा आइडेंटिटी ये है कि जो हमारा कोसेक स्क्वायर थीटा होगा माइनस कॉट स्क्वायर थीटा होगा वो वन के बराबर होगा। और जो तीसरा है वो है हमारा कि जो सेक स्क्वायर थीटा होगा माइनस कॉट स्क्वायर थीटा होगा वो आपका वन के बराबर होगा। ये तीनों अगर आपको नींद में भी उठाकर कोई पूछ ले कि भाई ये बताओ कि cosec square theta minus cot square theta क्या होता है, तो आप उसको नींद में जवाब दे सको कि वन होता है। इतना अच्छे से याद कर लेना है इसको, ठीक है। तीन ही है यहाँ पे, तीनों को याद कर लो। Sine square theta plus cos square theta is equals to one होता है। याद रहे कि जब साइन और कॉस का बात आ रहा है तो वहां पे प्लस आ रहा है, बाकी जो दो चीजें उसमें माइनस आ रहा है, ठीक है। इसको आप चाहो तो दूसरे तरीके से भी लिख सकते हो, जैसे कि अगर हम लोग पहला वाले को चाहें तो पहले वाले को ये भी लिख सकते हैं कि जो साइन थीटा होगा वो हमारा root under one minus cos square theta होगा, ठीक है। ये भी रिलेशन आप लिख सकते हो पहले वाले से, इस वाले से। जस्ट करना क्या है, साइड आपको चेंज कर देना है, यानी कि sine square theta plus cos square theta है ना, तो कॉस स्क्वायर थीटा को आप उधर भेज दो, जैसी राइट हैंड में भेजोगे तो वो नेगेटिव में हो जाएगा, ठीक है। स्क्वायर है, स्क्वायर हटेगा तो रूट चढ़ जाएगा, बचेगा क्या, root under one minus cos square theta. तो इस तरीके से आप और भी बना सकते हो, इसके लिए भी कुछ और बना सकते हो, इसके लिए भी कुछ और, मतलब रिलेशन और भी यहाँ पे बन सकता है। लेकिन जो मेन है यहाँ पे, जो फंडामेंटल है वो क्या है, sine square theta plus cos square theta is equals to one, cosec square theta minus cot square theta is equals to one, और sec square theta minus cot square theta is equals to one. ये फंडामेंटल है, बाकी इससे आप आगे का डिराइव कर सकते हो। बस यही है हमारा Trigonometric Identities. इसी के ऊपर बेस्ड पूरा का पूरा एक्सरसाइज 23.3 है, जो कि अगले लेक्चर में हम लोग सॉल्व करेंगे। आज के क्लास में हम लोग प्रीवियस ईयर सॉल्व करते हैं जितना भी इस टॉपिक से पूछा गया है। सबसे पहला क्वेश्चन।
क्या है, हमें दे रखा है कि cos square theta minus sine square theta is equals to one by two है, ये हमें ऑलरेडी दिया हुआ है। हमें पूछा क्या है, टेन स्क्वायर थीटा क्या होगा, कैसे निकालेंगे इस चीज को भैया थोड़ा सा बताइए। तो इसको निकालने के लिए हमें क्या करना होगा, ये हमारा सवाल है, राइट। तो थोड़ा सा सोचते हैं और हम्म, हम्म, टेन स्क्वायर थीटा कैसे आएगा, कैसे आएगा। देखो एक तरीका है, हमें, हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा था कि जो आपका साइन स्क्वायर थीटा है प्लस कॉस स्क्वायर थीटा है उसका वैल्यू क्या होता है, वन होता है, ठीक है। अगर आप ध्यान से देखें तो यहाँ पे दो इक्वेशन बन रहा है, ये इक्वेशन नंबर वन, ये इक्वेशन नंबर टू, एक में प्लस है दूसरे में माइनस है, दोनों को अगर ऐड कर देंगे तो sine theta sine theta cut जाएगा, सिर्फ कॉस थीटा बचेगा, वहां से थीटा का वैल्यू निकाल लेंगे। नहीं समझ आ रहा है तो अभी देखो, अभी तुरंत आपको समझ आने लगेगा मैं क्या बोल रहा हूं। आपको दिमाग लगाना होगा थोड़ा सा इन सब चीज में, ठीक है। पहले यहाँ पे लिखेंगे we know, we know क्या जानते हैं हम कि जो साइन स्क्वायर थीटा होता है प्लस कॉस स्क्वायर थीटा होता है वो वन के बराबर होता है। अभी तो थोड़ी देर पहले हमने यहाँ पे देखा था। अब इन दोनों को क्या करेंगे, जस्ट ऐड कर देंगे। तो जब ऐड करेंगे तो जब हम लोग कॉस को ऐड करेंगे कॉस के साथ तो क्या आएगा, टू कॉस स्क्वायर थीटा आएगा, ठीक है। जब हम लोग साइन को ऐड करेंगे साइन के साथ तो ऊपर में माइनस है नीचे में प्लस है, माइनस प्लस कट के क्या आ जाएगा, ये ये कट गया। अब हमारे पास कुछ नहीं बचा इधर, यहाँ पे वन बाई टू है तो one by two plus one हो गया। तो हमने क्या किया, दोनों को ऐड कर दिया, एडिंग वन एंड टू, या फिर वहां पे एडिंग वन एंड टू नहीं लिखेंगे, यहाँ पे नीचे में लिखेंगे, ये वाला जो जगह है यहाँ पे ये वैल्यू कैसे आया, ये वैल्यू आया एडिंग वन एंड टू, यानी वन एंड टू को हमने ऐड किया तो हमें ये वैल्यू मिला। अब आप इजीली यहाँ पे आगे का कैलकुलेशन कीजिए, क्या करना है, two cos square theta is equals to, यहाँ पे एलसीएम ले लो टू आ गया, यहाँ पे वन प्लस टू हो गया थ्री, ओके। यानी कि हमारे पास ये पता चल गया कि cos square theta is equals to कितना हो गया, थ्री बाई फोर हो गया। हाँ भैया, इसका मतलब हमें ये पता चल गया कि कॉस थीटा कितना हो गया, रूट थ्री बाई टू हो गया। हाँ बिल्कुल, ओके। आगे हम लोग अगर देखें तो क्या हो जाएगा, cos theta is equals to root three by two का मतलब क्या हो गया, कॉस थर्टी डिग्री, यही हुआ ना, रूट थ्री बाई टू, यस। तो थीटा कितना हो गया हमारा, थर्टी डिग्री। करना क्या है, जस्ट यहाँ पे पुट कर देना है। क्या पुट करेंगे, tan square thirty degree put कर देंगे। वैल्यू कितना आएगा, थर्टी का वैल्यू होता है one by root three, square है तो इसीलिए वन बाई थ्री हो जाएगा। ये हो गया हमारा आंसर, दैट्स इट. क्या कॉन्सेप्ट इसमें इस्तेमाल करना था हमें, cos square theta minus sine square theta is equals to one by two है। इसको देखकर अचानक से हमारे दिमाग में ख्याल आना चाहिए, और वो ख्याल ये होना चाहिए कि हमारे पास एक trigonometry identity है जो कि है sine square theta plus cos square theta is equals to one, और उसको यहाँ पे अगर लिख दें तो दो इक्वेशन बन जाएगा हमारा, और उन दोनों इक्वेशन को अगर हम लोग ऐड कर दें तो साइन थीटा साइन थीटा कट जाएगा, क्योंकि एक में साइन थीटा प्लस में, एक में साइन थीटा माइनस में है, और हमें थीटा का वैल्यू मिल जाएगा। ये चीज आपको दिमाग लगाना है। जब भी कोई क्वेश्चन देखो जो कि Trigonometric Identities से रिलेटेड हो तो पहले अपने तीनों आइडेंटिटीज को क्या करना है, देखना है कि क्या तीनों में से कोई आइडेंटिटी यहाँ पे यूज हो रहा है, और मोस्ट प्रोबेबली आइडेंटिटी यूज होगा ही होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है वो देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में दे रखा है कि sine theta by x is equals to cos theta by y, तो प्रूव कीजिए कि sine theta minus cos theta जो है वो x minus y by root under x square plus y square के बराबर है। कैसे करेंगे इसको? इसको अगर आप ध्यान से अगर देखिएगा तो एक चीज समझ आएगा कि हम लोग अगर यहाँ पे साइन थीटा डिवाइडेड बाई जो हमारा इस तरफ कॉस थीटा है उसको अगर इधर ले आए तो यहाँ पे क्या बच जाएगा हमारा, एक्स बाई वाई बच जाएगा, ठीक है। Sine theta by cos theta क्या होता है, मैंने आपको बताया था कि टेन थीटा के बराबर होता है। तो टेन थीटा क्या हो गया, एक्स बाई वाई। आपको क्या पता है कि टेन थीटा जो होता है वो परपेंडिकुलर बाई हाइपोटेन्यूस होता है। क्या होता है आपका, perpendicular, sorry perpendicular by base होता है, ओके। और आपको पाइथागोरस थ्योरम पता है, और पाइथागोरस थ्योरम से आप क्या जानते हो कि जो आपका हाइपोटेन्यूस का स्क्वायर होता है वो बराबर होता है किसके, परपेंडिकुलर के स्क्वायर और बेस के स्क्वायर के। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से हाइपोटेन्यूस का वैल्यू निकाल लेंगे। कैसे, देखो हाइपोटेन्यूस जो हो जाएगा वो हो जाएगा रूट अंडर पी स्क्वायर के जगह पे क्या लिखेंगे, एक्स स्क्वायर, और बी स्क्वायर के जगह पे क्या लिख देंगे हम लोग, वाई स्क्वायर। हो गया यहाँ पे। तो हमें अब क्या पता चल गया, परपेंडिकुलर, बेस, हाइपोटेन्यूस, सब कुछ पता चल गया। अब हम लोग इजीली क्या करेंगे, अब हम लोग इजीली यहाँ पे उन सबको इस्तेमाल करेंगे। देखो साइन थीटा जो है वो क्या हो जाएगा हमारा, परपेंडिकुलर बाई हाइपोटेन्यूस हो जाएगा। इसका मतलब परपेंडिकुलर का वैल्यू क्या है, एक्स, हाइपोटेन्यूस हमारा क्या है भाई, तो हाइपोटेन्यूस हमने अभी निकाला है root under x square plus y square, ठीक है। वहीं पे अगर आप लोग देखें कॉस थीटा का वैल्यू क्या है, तो कॉस थीटा का वैल्यू होता है बेस बाई हाइपोटेन्यूस। बेस हमें पता है क्या होता है वाई, और हाइपोटेन्यूस क्या होता है root under x square plus y square. हो गया। करना क्या है हमें, हमें करना है sine theta minus cos theta, okay. तो हम लोग यहाँ पे करके देखते हैं साइन थीटा का वैल्यू क्या है, x by root under x square minus y square, okay. और कॉस थीटा का वैल्यू क्या आया है, y divided by x square minus y square, minus नहीं प्लस में, ठीक है, प्लस। अब यहाँ पे अगर हम लोग कैलकुलेट करें तो क्या हो जाएगा, x minus y divided by root under x square plus y square. यही तो प्रूफ करना था, हो गया हमारा प्रूफ, सिंपल, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोगों को क्या इस्तेमाल करना पड़ा, बहुत ही बेसिक सा चीज इस्तेमाल करना पड़ा, कोई Trigonometric Identities यहाँ पे यूज नहीं हुआ है, ओके। यहाँ पे सिर्फ ये यूज हुआ है कि sine theta by cos theta का वैल्यू जो है वो टेन थीटा होता है, और टेन थीटा जो है वो परपेंडिकुलर बाई बेस होता है, तो हमें हाइपोटेन्यूस निकाल लेना है। यानी बेसिकली यहाँ पे हम लोगों का जो भी खेल हुआ है वो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो यूज हुआ है, आइडेंटिटी नहीं यूज हुआ है, ठीक है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें क्या बोला है, नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें ये बोला है, नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला है कि X is equals to A sec theta and y is equals to B tan theta, तो हमें एक रिलेशन बताइए x और y के बीच में, लेकिन वहां पे थीटा नहीं होना चाहिए। यानी x और y के बीच, x और y को इंक्लूड करके एक इक्वेशन आपको फ्रेम करना है, लेकिन उस इक्वेशन में थीटा का नामो निशान नहीं होना चाहिए। थीटा कैसे मिटाओगे आप? तो देखो सेक थीटा है, tan theta है, इन दोनों के बीच में कोई आइडेंटिटी है? हाँ है। क्या है? Sec square theta minus tan square theta one के बराबर होता है, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, सेक थीटा को पहले इकट्ठा लिख देंगे, यानी अलग से लिख देंगे, तो सेक थीटा क्या हो जाएगा, एक्स बाई ए हो जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से अगर हम लोग tan theta को लिखेंगे तो tan theta क्या हो जाएगा हमारा, tan theta हो जाएगा वाई बाई बी। हाँ बिल्कुल भैया। तो हमें आइडेंटिटी क्या पता है कि सेक स्क्वायर थीटा, आपको क्वेश्चन में जब आप सॉल्व करोगे तो वहां पे लिखना पड़ेगा कि we knows that, we knows that, इसको इरेज करके वापस से लिखते हैं, we knows that, क्या जानते हैं हम, हम जानते हैं कि सेक स्क्वायर थीटा जो है माइनस टेन स्क्वायर थीटा जो है वो आपका वन के बराबर होता है, ये हमें पता है। हम क्या करेंगे, जस्ट वैल्यू को पुट कर देंगे, तो क्या हो जाएगा, x square by A square minus यहाँ पे क्या हो गया आपका y square by B square is equals to क्या हो गया वन। बन गया हमारा दोनों का रिलेशन। आप चाहें तो इसको ऐसे भी छोड़ सकते हैं और थोड़ा और अगर एकदम आसान तरीके से इसको मतलब एकदम सिंप्लीफाई भी करना चाहें तो सिंप्लीफाई भी कर सकते हैं आप। कैसे करेंगे सिंप्लीफाई, तो आप इसको उधर भेज दें, ये जो y है ना उसको उधर भेज दें, x को एक तरफ रखे y को एक तरफ रखे, बस। तो x square by y A square जो है वो क्या हो जाएगा, one plus y square by B square हो जाएगा, ठीक है। आप चाहें तो इसको यहां तक भी छोड़ सकते हैं, यहां तक में भी आपका काम हो जाएगा। और फर्दर अगर आप इसको आप सॉल्व करना चाहें तो वहां भी जा सकते हैं, और फर्दर सॉल्व कीजिएगा तो कैसे होगा, ऐसे होगा, x square is equals to ये ए इधर चला जाएगा और ये ए वापस से इधर चला आएगा, डिवाइडेड बाई क्या बच जाएगा, बी स्क्वायर बच जाएगा। यहाँ भी आप छोड़ सकते हैं, मतलब बेसिकली एक्स और वाई के बीच का आपको रिलेट कर देना है एक दूसरे को कि एक्स कितना एक्स कितने वाई के बराबर है, इन दोनों के बीच का रिलेशन क्या है वो बता देना है, लेकिन थीटा नहीं होना चाहिए। तो थीटा है कहाँ, यहाँ पे इस पूरे टर्म में आपको थीटा दिख रहा है, नहीं दिख रहा है। कैसे एलिमिनेट किया हमने, आइडेंटिटी को यूज करके। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है हमसे, अगला क्वेश्चन ये बोल रहा है कि एक ट्रायंगल है एबीसी जिसका एंगल सी जो है वो 90 डिग्री है, बीसी जो है वो एम के बराबर है, एसी जो है वो एन के बराबर है। प्रूव कीजिए कि M sine A plus N sine B जो है वो root under M square plus N square के बराबर है। पहला काम क्या रहेगा, एक डायग्राम बनाना रहेगा, तो हम लोग बना लेते हैं यहाँ पे डायग्राम। अब इस डायग्राम में जो एंगल सी है वो आपका कितना है, 90 डिग्री है, तो 90 डिग्री यहाँ पे लिख देते हैं। ओके, ये हो गया हमारा ए, ये हो गया हमारा बी, ये हो गया हमारा सी। ओके, अब यहाँ पे बी सी दिया हुआ है एम और ए सी दिया हुआ है एन, हमने लिख दिया है।
अब आगे बढ़ते हैं, क्या बोला है हमको, साइन ए और साइन बी। तो पहले तो साइन ए और साइन बी क्या होगा वो निकाल लेते हैं। साइन ए मतलब कि इसके रिस्पेक्ट में अगर देखें तो परपेंडिकुलर कौन है, एम है, तो एम लिखेंगे, डिवाइडेड बाई हाइपोटेन्यूज लिखना होगा। हाइपोटेन्यूज क्या होगा, इन दोनों के स्क्वायर का सम, यानी कि M square plus N square का सम, रूट अंडर हो जाएगा ये। क्यों? क्योंकि हमें थोड़ी देर पहले बताया कि हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर जो है वो परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर होता है, ठीक है, मतलब पाइथागोरस थ्योरम यूज हो रहा है यहाँ पे। तो साइन क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर बाई हाइपोटेन्यूज, हाइपोटेन्यूज क्या है, M square plus N square. वहीं पर अगर आप साइन बी निकालना चाहो, यानी कि इस वाले एंगल के रिस्पेक्ट में, तो अब परपेंडिकुलर एन हो गया, तो हम क्या लिखेंगे, एन डिवाइडेड बाई हाइपोटेन्यूज, तो अभी भी वही है M square plus N square. अब क्या करना है, अब जस्ट आपको ये वाला जो इक्वेशन है वो लिखना है। तो इक्वेशन हम लोग यहाँ पे लिखेंगे L H S, L H S is equals to हमें क्या दे रखा है, M sine A plus N sine B, ठीक है। लिखते हैं यहाँ पे वैल्यू, साइन ए का वैल्यू हमने क्या निकाला है, साइन ए का वैल्यू निकाला है हमने M divided by root under M square plus N square, ठीक है। वहीं पे हमने साइन बी का वैल्यू क्या निकाला है, N divided by root under M square plus N square, ठीक है। अब इन दोनों को कैलकुलेट करेंगे तो क्या हो जाएगा, M square divided by root under M square plus N square plus N square divided by root under M square plus N square. अब इसको हम लोग फर्दर चाहें तो आराम से यहाँ पे चाहें कि हमें करना ही होगा, क्या लिखेंगे, M square plus N square divided by root under M square plus N square. अब अगर आप ध्यान से देखो तो हम लोग ऊपर वाले को लिख सकते हैं ना, root under M square plus N square multiplied by root under M square plus N square, ये तो लिख ही सकते हैं हम लोग, बिल्कुल लिख सकते हैं, तो लिख देते हैं। डिवाइडेड बाई नीचे क्या है, root under M square plus N square है। अब ऊपर में ऐसा क्यों लिखा मैंने, देखो टू को हम लोग क्या लिख सकते हैं, root two into root two, ठीक है। थ्री को हम लोग क्या लिख सकते हैं, Root three into root three, ठीक है ना। इसी तरीके से हम लोग M square plus N square को क्या लिख सकते हैं, root under M square plus N square into root under M square plus N square. क्यों लिखा हमने, क्योंकि हमें काटना था, काट के ऊपर में ये वाला टर्म लाना था, इसीलिए हमने ऐसा किया। काटेंगे तो काटने के बाद क्या टर्म आएगा, M square plus N square, यानी कि इन दोनों में से इन दोनों में से एक कट जाएगा, एक बच जाएगा। और यहाँ पे आप इजीली देख पा रहे हो कि हमने इसको क्या किया है, प्रूव कर दिया है, तो यहाँ पे लिख देना है प्रूव्ड। ओके, बढ़िया। अब बढ़ते हैं हम लोग आगे। नेक्स्ट हम लोगों का क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोगों को ये पूछा गया है कि अगर cos square theta minus sine square theta one by x है, then cos four theta minus sine four theta कितना होगा ये बताइए, ठीक है। इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे, अगेन यहाँ पे भी एक ट्रिक इस्तेमाल होगा, जो जो क्वेश्चन में जो जो ट्रिक बता रहा हूँ दिमाग में अच्छे से फिट कर लें। इसको हम लोग इस तरीके से लिख सकते हैं ना, कॉस स्क्वायर थीटा का होल स्क्वायर minus sine square theta का होल स्क्वायर, इसको ऐसे लिख सकते हैं। और हमें क्या पता है कि अगर a square minus b square है तो उसको हम लोग लिख सकते हैं ना a plus b into a minus b, इस फॉर्मेट में लिख सकते हैं। तो वही लिख दे रहे हैं यहाँ पे। हम लोग क्या लिखेंगे, a plus b, a plus b into a minus b लिख दिया हमने। ओके, अब अगर आप ध्यान से देखें तो ये क्या है, sine square theta plus cos square theta, जो कि आपको पता है वन के बराबर ही होगा, और cos square theta minus sine square theta वो तो आपको पहले से ही दे रखा है, तो आप क्या लिखेंगे one by x, right, sorry plus नहीं होगा यहाँ पे, तो मल्टीप्लीकेशन का साइन है तो मल्टीप्लाई कर देना एक दूसरे को। वैल्यू क्या निकला आपका, वैल्यू आपका यहाँ पे सिंपली निकल गया वन बाई एक्स, बात हो गया खत्म, ये हो गया आपका आंसर। सिंपल था एकदम, हाँ भैया बहुत सिंपल था। ओके, अब बढ़ते हैं हम लोग आगे। जो जो चीज़ नया नया बताता जाऊं उसको जहन में उतारते जाना, आप आगे चल के भूल जाओगे वरना। ओके, नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन आज के क्लास का है, that is कि अगर tan Q plus cot Q two के बराबर है, ठीक है, तो हमें tan to the power seven Q plus cot to the power seven Q, अक्सर ये क्वेश्चन एमसीक्यू में पूछा जाता है, ठीक है, तो इसीलिए इसको एकदम ध्यान से देखें कैसे करना है। देखो tan Q plus cot Q is equals to two दे रखा है, तो अगर आपको इस क्वेश्चन को करना है झट से सॉल्व, एकदम झट से, तो आप कोई एक एंगल सोचें, Q is equals to कोई एक आप एंगल सोचें और उसको यहाँ पे पुट कर दें, पुट करके देखें क्या टू आ रहा है। तो अगर आप Q के जगह पे 45 इमेजिन कर लेते हैं किसी तरीके से, तो tan 45 plus cot 45 जो है वो क्या हो जाता है, टू के बराबर हो जाता है। तो आप क्या करेंगे, इस वाले जगह पे भी 45 पुट कर लेंगे और पुट करके आप अपना सोल्यूशन निकालेंगे, तो क्या निकलेगा देखिए। अगर हम लोग यहाँ पे लिख देते हैं कि tan to the power seven forty five, यानी कि seven ten to the power seven forty five degree plus cot to the power seven forty five degree, तो वो किसके बराबर आ जाएगा, टेन फोर्टी फाइव होता है one, one to the power seven क्या होगा वन, और cot seven, cot to the power seven forty five, cot forty five क्या होता है वन, पावर सेवन वन के ऊपर रहेगा तो भी वो वन ही कहलाएगा, मिला जुला कर ये भी टू आ गया, यानी इसका आंसर जो है वो टू होगा। ये हो गया शॉर्ट तरीका। लॉन्ग तरीका क्या है भैया इसका, लॉन्ग तरीका ये है कि जो आपके पास दिया हुआ है tan Q plus cot Q, most probably ये एमसीक्यू में आएगा और आपको यही इस्तेमाल करना है। क्यू के जगह पे कोई एक एंगल आपको लेट करके देखना है, आप जीरो पुट करके देखो, वन थर्टी पुट करके देखो, फोर्टी फाइव देखो, सिक्सटी देखो, नाइन्टी देखो, जिसमें इक्वेशन सेटिस्फाई कर दे, जो आपसे पूछा गया उसमें भी वही वाला एंगल आप पुट कर दें, ठीक है। और दूसरा तरीका है कि आप इसको इस तरीके से कन्वर्ट कर लें, यानी कि tan Q plus one by tan Q में आप इसको कन्वर्ट कर लें, ये भी एक तरीका है। ओके, ये is equals to to के बराबर हो गया। अब यहाँ पे एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन फ्रेम हो जाएगा, tan square Q plus one is equals to two tan Q, और यहाँ से आप टेन क्यू का वैल्यू निकाल लें।
और tan क्यू का जब आप वैल्यू निकालेंगे वहां से आप क्यू का वैल्यू निकाल लें कितना होगा, और उस क्यू का वैल्यू को आप यहाँ पे पुट कर दें, ठीक है, बढ़िया। तो ये दो तरीका है, एमसीक्यू में पूछा जाए झटाक से आपको एक एंगल अपने से इमेजिन करना है जो सके इस इक्वेशन को सेटिस्फाई कर ले और उसी एंगल को यहाँ पे पुट कर देना है, ठीक है, बढ़िया। आई होप कि ये क्लास आपको समझ आया हो, Trigonometric Identities क्या है वो आपको समझ आया हो, और ढेर सारा चीज हम लोगों ने यानी कि अलग अलग क्वेश्चन जो कि प्रीवियस ईयर में पूछा गया था वो हमने सॉल्व किया, और हर एक क्वेश्चन में एक अलग ही कॉन्सेप्ट इस्तेमाल हो रहा था, वो भी आपको आई होप के समझ आ गया हो, ठीक है। इसके बाद जो वीडियो आएगा उसमें हम लोग 23.3 एक्सरसाइज जो है वो उसमें जितना भी अलग अलग क्वेश्चन हो सकता है उन सब क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। ओके, आई होप कि ये trigonometry सीरीज आपको हेल्प कर रहा हो। चैनल को आप सब्सक्राइब करके अपना सपोर्ट दिखाएं कि हाँ भैया जो आप एफर्ट डाल रहे हैं या फिर ये जो कंटेंट्स वगैरह आ रहा है ये हम लोगों के लिए हेल्पफुल है। कैसे पता चल रहा है भाई, तो आपको सब्सक्राइब कर देना है जिससे हमें पता चले कि हाँ ये कंटेंट आपके लिए वैल्यूएबल है। मिलते हैं इसी के साथ नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए अपना ढेर सारा ख्याल रखें। Thank you.